नमस्कार, The Wire में आपका स्वागत है। मैं हूं शरद प्रधान और लखनऊ सेंट्रल में आज हम आपको बताएंगे कि वैसे कहने को तो भारतीय जनता पार्टी ने महिला आरक्षण बिल Parliament में प्रस्तुत कर दिया, नए Parliament में, और बड़ी वाहवाही लूटने का प्रयास हो रहा है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ऐसा जाहिर कर रहे हैं कि उन कितने फिक्रमंद रहे हैं वो महिलाओं के बारे में और महिलाओं के लिए सब कुछ करने को तैयार हैं। इसी वजह से 33 परसेंट आरक्षण उन्होंने दिया है। और ये उनका मानना कि पहली बार, ये उनका कहना कि पहली बार ऐसा हो रहा है। वैसे उनके बारे में यही होता है कि वो जो भी चीज़ करते हैं वो देश में और विश्व में पहली बार होती है। तो बहरहाल ये कहना एक तरफ, और दूसरी तरफ जो भारतीय जनता पार्टी की पेरेंट बॉडी है, आइडियोलॉग है उनका राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ आरएसएस, उनकी जो विचारधारा है वो शुरू से ही महिलाओं को समानता देने के विरोध में है। वो किसी भी सूरत में आप देखिए, जिस जिस तरीके की प्रथाएं चलती रही हैं इस सनातन के नाम पे, उस वो सारी प्रथाएं ऐसी रही हैं जिसमें महिला के साथ महिला को कभी भी बराबरी का दर्जा नहीं दिया गया है। ये तमाम सारी चीज़ें हैं, ये अलग बात है कि उसको ट्विस्ट करके, टर्न करके ये प्रोजेक्ट किया जाता है कि महिलाओं को बराबरी का दर्जा इसलिए नहीं मिल पाया, बीच में, शुरू में था। उनका कहना है कि प्राचीन काल में महिलाओं को पूरा बराबरी का दर्जा था और उन्होंने उदाहरण दिया है कि किस तरीके से सीता को अधिकार था कि वो अपना वर चुने। लेकिन उनका कहना यह है, आरएसएस का कहना, उनके जो हैं जॉइंट सेक्रेटरी हैं देश के सबसे बड़े अहम ओहदे पे बैठे हुए हैं कृष्ण गोपाल जी, उन्होंने एक बाकायदा दिल्ली यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर में ये बात कही कि महिलाओं के साथ जो भेदभाव आया हिंदू धर्म में, उसके लिए भी जिम्मेदार हैं मुसलमान। वैसे उनकी नज़र में हर बुराई के लिए जो जिम्मेदारी है वो मुसलमानों की बनती है, तो इसको भी उन्होंने मुसलमानों के सर मढ़ दिया है। उनका कहना यह है कि बारहवीं शताब्दी में जब मुसलमान यहाँ पर राज करने के लिए आ गए हिंदुस्तान में, तो उनके डर से, क्योंकि वो बड़े अत्याचार कर रहे थे लोगों के साथ और महिलाओं को उठा उठा के लिए जा रहे थे, और अब आप सोचिए उनको उठा के लिए जा रहे थे और हमारे लोग कुछ कर नहीं पा रहे थे, वो लिए जा रहे थे। तो ऐसी सूरत में महिलाओं को ये हिदायत दी गई कि वो दब के रहें, वो सामने ना आए। और इसीलिए महिलाओं का काम करने पे प्रतिबंध लग गए, महिलाओं की पढ़ाई पे प्रतिबंध लग गए, महिलाओं को हर तरीके से, किसी भी तरीके से बराबरी का दर्जा ना दिया जाए, उस पर प्रतिबंध लग गए। यहाँ तक उनका मानना है कि जो सती की प्रथा, जो कि बहुत बड़ी ईविल रही है हमारी सोसाइटी में, जिसको राजा राम रॉय ने समाप्त किया बहुत अठारहवीं शताब्दी में जाके, उन्नीसवीं शताब्दी में जाके, उसके लिए भी मुसलमान जिम्मेदार थे, क्योंकि जब वो आके लड़ाई में जीतते थे तो महिलाओं को उठा ले जाते थे, तो महिलाओं को बेहतर समझा गया कि वो अपने शौहर के साथ अपने आप को सती कर लें उनकी चिता पे। ये सारी बातें कही गई एक तरफ, और यहाँ तक आप सोचिए कि जो बराबरी के दर्जा, चाहे वो प्रॉपर्टी राइट्स हो, चाहे पढ़ाई का अधिकार हो, चाहे नौकरी का अधिकार हो, कि हर चीज़ में महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन का अप्रूवल दिया इसी सनातन प्रथा ने, जिसके कि आरएसएस वाले बहुत बड़े, जिसके लिए लड़ने को तैयार रहते हैं और कहते हैं यही सही प्रथा है। आज जब BJP को अगर आरक्षण देना पड़ा है महिलाओं के लिए, वो राजनीतिक पर्पस सर्व करने के लिए, वोट की राजनीति के लिए, स्पष्ट है। आप देख लीजिए उनका थ्रू आउट ये रवैया रहा है, हर बात में किस तरीके से महिलाओं के साथ भेदभाव हुआ है, कभी भी महिलाओं के अधिकारों के साथ खड़ी होने के लिए नहीं आई है भाजपा सरकार, मोदी सरकार। एक बहुत बड़ा उदाहरण आपको दें, बृजभूषण शरण सिंह जो रेसलिंग फेडरेशन ऑफ India के चीफ रहे और BJP के बड़े बाहुबली एमपी, गोंडा ज़िले के रहने वाले, और जिस तरीके से उनका सुलूक रहा भारत की बड़ी बड़ी महिला कुश्तीबाजों के साथ, जिन्होंने भारत के लिए तमाम मेडल्स जीते अंतर्राष्ट्रीय इवेंट्स में, इंक्लूडिंग ओलंपिक्स में, उनके साथ जिस तरह यौन शोषण के आरोप उनके ऊपर लगे, और अब तो चार्जशीट भी दाखिल हो चुकी है दिल्ली में, उस मामले में यही मोदी सरकार ने इनके कान में जूं तक नहीं रेंगी। महीनों तक वो आंदोलन करती रहीं इस बात के लिए कि इसके खिलाफ कार्रवाई हो, लेकिन नहीं करी सरकार ने कार्रवाई। सर कार्रवाई तो छोड़िए, उन्होंने जो है एक शब्द नहीं बोला प्रधानमंत्री Narendra Modi ने। ये है इनका महिलाओं के लिए, महिलाओं की इज्जत, महिलाओं का सम्मान, महिलाओं के लिए प्रेम, ये है। ना गृह मंत्री अमित शाह, ना प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इस मामले में, ये जीता जागता उदाहरण है और सबसे हाल का उदाहरण है कि कितना सम्मान करते हैं महिलाओं का। और तो और जब ये महिलाएँ आंदोलन कर रही थी, धरना दे रही थी जंतर मंतर में, इनको घसीट करके उसी दिन नए Parliament की बिल्डिंग जहाँ पे आज ये बिल रखा गया है, उस Parliament की बिल्डिंग का उद्घाटन था और उसमें पुलिस ने उनको घसीट करके, मार करके, बूट तक से मार करके इन्हीं महिला महिला कुश्तीबाजों को जो है इतनी बुरी तरह ट्रीट किया, उठा के बंद कर दिया। और फिर आप कहते हैं कि साहब हम तो महिलाओं का बड़ा सम्मान करते हैं। उसी Parliament में आज आरक्षण बिल पेश किया है 33 परसेंट महिलाओं का, और वाह वाह अपनी पीठ ठोक रहे हैं कि देखिए हमने कितना बड़ा काम कर दिया जो किसी ने नहीं किया। इनकी विचारधारा में है ही नहीं महिलाओं के लिए सम्मान, महिलाओं की बराबरी का दर्जा नहीं है। और इन्होंने तरह तरह की दलीलें दी हैं कि क्यों नहीं होना चाहिए। इनके बड़े बड़े कई आरएसएस के विचारक हैं जिनके बाकायदा आर्टिकल्स हैं, स्टेटमेंट्स हैं कि क्यों नहीं बराबरी मिलनी चाहिए। अब आप देखिए विडो रीमैरिज, उसके खिलाफ ये बोलते हैं। ये सारी चीज़ें उसी सनातन धर्म में मौजूद रही हैं जिसको लेकर के BJP आज बड़ी अग्रसर है, बड़ी उग्र है कि कैसे सनातन धर्म के खिलाफ किसी ने कुछ बोल दिया, कि आलोचना कर दी। आलोचना सनातन धर्म की बहुत लोग करते रहे, लेकिन आज की डेट में क्योंकि ये वोट कैचिंग डिवाइस हो गया है कि कोई भी किसी भी तरीके से उसको घुमा फिरा के अगर किसी भी इशू को हिंदू मुसलमान का शक्ल दी जा सकती है तो वो दे दी जाए, और वही महिलाओं को लेकर के किया जा रहा है कि जितनी भी कुरीतियां थीं महिलाओं के साथ डिस्क्रिमिनेशन की, वो सारी मुसलमानों के मत्थे मढ़ दी गई। इससे क्या होगा? चुनाव आने वाला है। आप सबको मालूम होना चाहिए कि ये जो आरक्षण का बिल पेश किया गया है, इसी तरीके का एक आरक्षण बिल, महिलाओं के आरक्षण का बिल Rajya Sabha में मनमोहन सिंह की Congress सरकार यानी यूपीए गवर्नमेंट जो मनमोहन सिंह लीड कर रहे थे 2010 में, उसमें ये बिल Rajya Sabha में पास हो गया था। लेकिन वो बिल पड़ा रहा और बाद में जब Lok Sabha का टर्म ख़त्म हो गया तो वो Lok Sabha में पहुंचा ही नहीं। अगर ये चाहते, अगर वाकई में इनको महिला के लिए दर्द था और महिला का आरक्षण देने के लिए बड़े उतावले थे या दिल से चाहते थे, तो ये उस बिल को रिवाइव भी कर सकते थे, क्योंकि Rajya Sabha डिसॉल्व नहीं होती है, इसलिए बिल अलाइव रहता है।
और उसमें समय बचता, उसमें टैक्स पेयर्स मनी बचता तमाम, क्योंकि अब ये जाएगा, ये जो नया बिल है, क्योंकि उसमें फिर श्रेय चला जाता Congress को कि साहब ये तो Congress ने लिया था, तो ये तो बर्दाश्त नहीं हो सकता मोदी जी को कि किसी और को श्रेय मिल जाए, दूसरी पार्टी का तो सवाल ही नहीं। तो ऐसी सूरत में ये नया बिल लाया गया है और ऐसी शक्ल में लाया गया है जैसे लगे कि सब कुछ वो वाकई में महिलाओं के लिए इतना कुछ करना चाह रहे थे और अब वक्त आया इसके लिए Special Session बुलाया उन्होंने। ये जिस दिन special session of parliament announce किया गया था, एक जो बिल्कुल क्लियर कट आफ्टर थॉट था, जो बाद में सोचा गया कि पाँच दिन का सेशन, उसी दिन ये बात काफ़ी, इस बात पे काफ़ी चर्चा हो चुकी थी पब्लिक डोमेन में कि इसमें शायद महिलाओं का आरक्षण बिल लाया जाएगा, क्योंकि एक ट्रंप कार्ड होगा 24 के इलेक्शन के लिए। ये क्लियर है कि 24 के लिए बहुत डेस्परेशन है, कहीं ना कहीं BJP को इस बात की फिक्र हो गई है और प्रधानमंत्री Narendra Modi को हो गई है कि उनका सपना तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने का कैसे पूरा होगा अगर ऐसी ही स्थितियां बनी रहीं। और जो आने वाली चार पांच स्टेट्स हैं जहां Elections होने वाले हैं, स्टेट Elections, उनमें स्थिति काफ़ी ख़राब दिखती है। कम से कम चार पाँच में से चार स्टेट्स में तो स्थिति अच्छी नहीं दिखती है। तेलंगाना, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, पांचवी स्टेट है मिजोरम। ये मेन चार स्टेट्स हैं जहां अगर BJP की स्थिति बिगड़ती है तो Parliament में क्या होगा आप खुद ही सोच सकते हैं, एक माहौल किस तरीके का बन जाएगा। और Parliament इलेक्शन मुश्किल सात महीने बचे, तो इसलिए आजकल जितने भी हथकंडे हो सकते हैं, जितने भी पैंतरे हो सकते हैं, वो फेंके जा रहे हैं, हथकंडे अपनाए जा रहे हैं कि किस तरीके से ये चुनाव जीतना है। तो इसी में एक ये शगुफा भी छोड़ दिया गया कि साहब देखिए, हम तो बिल्कुल महिलाओं के लिए सब कुछ करने को तैयार हैं और इसीलिए हम ये आरक्षण बिल लाए हैं। अब वो सब आप भूल जाइए कि जब वो जो मामले थे, जब जब इन्होंने कुछ महिलाओं के लिए, जैसा मैंने बताया बृजभूषण शरण सिंह का मामला, जब कोर्ट के आदेश हुए तब उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई, एफआईआर तक नहीं दर्ज हो रही थी। उसके अतिरिक्त हाथरस में किस तरीके से गैंग रेप के विक्टिम को ट्रीट किया सरकार ने, सबको मालूम। किस तरह BJP के एक एमएलए कुलदीप सिंह सेंगर इन्वॉल्व थे उन्नाव के एक महिला के साथ रेप में, गैंग रेप में, और किस तरह उसके बाप को मार भी दिया गया था। उसमें भी कोर्ट ने जब कार्रवाई करी तब कार्रवाई करी, मानी हुई, नहीं तो कुछ नहीं होता। फिर कहते हैं कि हम महिला आरक्षण के हम लाए हैं इस देश में और महिला के सम्मान के लिए हम सब कुछ करने को तैयार हैं।
हकीकत समझिए, असलियत क्या है ये देखिए, कितना दिखावा है और कितनी वोट की राजनीति है, ये समझना बहुत ज़रूरी है।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएँ और अपनी राशि चुनें।